हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का। तो दोस्तों आज हम लोग एक इनफॉर्मल letter प्रैक्टिस करेंगे। तो चलिए जानते हैं आज का टॉपिक क्या है। तो देखिए क्वेश्चन है कि आप विक्रांत साहनी हैं, आपके मित्र दक्ष ने अर्धवार्षिक परीक्षा में खराब अंक प्राप्त किए, उन्हें कड़ी मेहनत करने और बेहतर प्रदर्शन के लिए प्रेरित करने की सलाह देते हुए पत्र लिखिए। ठीक है, तो ये एक इनफॉर्मल letter है। हम लोगों ने कई सारे फॉर्मल और इनफॉर्मल letter का प्रैक्टिस किया है। अगर आपने नहीं किया है, आपने नहीं देखा है वीडियोस, तो प्लेलिस्ट बना हुआ है, वहाँ पर जाकर देख सकते हैं। बहुत ही शानदार letter सब अपलोड किए गए हैं, उन्हीं में से ये भी एक बहुत अच्छा letter है और इस तरह के letter आते भी हैं। तो चलिए जानते हैं कैसे लिखा जाता है इस तरह के letter को। तो देखिए सबसे पहले आप पता लिखेंगे अपना, उसके बाद यहाँ पे डेट लिख सकते हैं और फिर अपना दोस्त को लिखेंगे इस तरह से, प्रिय दक्ष, मुझे आशा है कि आप ठीक होंगे। मुझे पता है कि आप अपने परिणाम से निराश हैं। आप तीन विषयों में बुरी तरह फेल हुए हैं। अब देखिए यहाँ पे फेल को, फेल शब्द को अनुत्तीर्ण शब्द से आप बदल सकते हैं। ठीक है, देखिए दो चार बातें मैं letter में ऐसे डालता हूँ जहाँ पे आपको कुछ सिखा सकूँ, है ना। तो इसी तहत ये फेल को आप क्या लिख सकते हैं, अनुत्तीर्ण। ठीक है, ध्यान रखें जब आप अगली बार letter लिखेंगे तो इस तरह के हिंदी शब्दों का प्रयोग करेंगे। ओके, अनुत्तीर्ण। ओके, और उत्तीर्ण का मतलब होता है पास होना। ठीक है, जिनको नहीं पता वो लोग इसको जरूर ध्यान रखें और नोट कर लें। तो उत्तीर्ण होता है तीर्ण यहाँ पे, और यहाँ पे अनुत्तीर्ण होता है। ठीक है, ये दोनों टर्म याद रखिएगा। तो फेल का मतलब होता है अनुत्तीर्ण, तो यहाँ पे फेल नहीं लिखिएगा आप लोग, अनुत्तीर्ण लिखिएगा। ओके, चलिए, यह मेरे लिए एक बड़े झटके के रूप में आया है। एक लड़के से इतने खराब प्रदर्शन की उम्मीद करना अविश्वसनीय है जो अब तक टॉपर रहा है। ओके, तो आ, इसके बाद आप जैसे कि आ, उस दोस्त को समझाना है तो पहले आप उसको थोड़ी सी बातें बताइए कि क्या कारण है और क्यों वो उसने क्या किया है जो जिसके कारण आप पत्र लिख रहे हैं। इस बात को आपको समझाना पड़ेगा letter में। तो इसलिए यहाँ से यहाँ तक जो बातें कही गई हैं वो आपको भी इसी तरीके से समझ कर लिखना पड़ेगा। मुझे यकीन है कि यह सब सोशल नेटवर्किंग साइट्स पर अधिक समय बिताने के कारण हुआ है। ठीक है, तो अब आपने क्या किया, यहाँ पे बता दिया एक मेजर कारण कि कौन सा कारण है जिसके कारण तुम्हारा इतना बुरा प्रदर्शन हुआ। आगे देखें तो देखिए, कोई बात नहीं, निराश न हो और अगली बार बेहतर प्रदर्शन करने की कोशिश करें। याद रखें, आप जैसे मेहनती व्यक्ति के लिए कुछ भी असंभव नहीं है। आपके पास सुधार करने के लिए पर्याप्त समय है। अपनी पढ़ाई में व्यवस्थित रहें, अपना गृह कार्य नियमित रूप से करें। ओके, उसके बाद एक व्यवस्थित समय सारणी का पालन करें। तो समय सारणी का मतलब होता है टाइम टेबल, ठीक है, ध्यान रखें, समय सारणी यानी कि टाइम टेबल, ठीक है। तो एक टाइम टेबल बना लीजिए और उसके अकॉर्डिंग आप पढ़िए, ये होता है इसका मतलब। चलिए आगे देखते हैं। इसके बाद ज़्यादा देर तक सोशल नेटवर्किंग साइट के इस्तेमाल से दूर रहें। किसी भी कठिनाई के मामले में अपने शिक्षकों से परामर्श लें। अगर मैं आपकी कोई मदद कर सकता हूँ तो कृपया संकोच ना करें और मुझे बताएं, ठीक है। तो यहाँ तक मुझे नहीं लगता कि आपको कोई शब्द समझने में दिक्कत हुई होगी। फिर भी अगर कोई समस्या हो तो आप कमेंट में ज़रूर बता दें, मैं प्रयास करूँगा कि आपकी समस्या को ख़त्म कर सकूँ, ठीक है। जैसे यहाँ पे एक शब्द व्यवस्थित है तो इसका मतलब व्यवस्था में यानी क्या होता है, मैनेजमेंट, ठीक है। तो मैनेज करना ही व्यवस्थित, ओके। अपनी पढ़ाई में व्यवस्थित रहें तो ठीक ठाक ढंग से अपनी पढ़ाई को करें, मैनेज करें अपने टाइम टेबल को, ओके। तो ये चीज़ें लिखी हुई हैं यहाँ पे, समय सारणी यानी कि टाइम टेबल को मैनेज करें और शिक्षकों का परामर्श लें। तो ये अब देखिए यहाँ पे जैसे कि इसमें शुरुआत में जो क्या हुआ था कि आपने उसकी खिंचाई की कि तुम्हारे प्रदर्शन इतना बेकार रहा, ऐसा रहा। तो अब उसके बाद आपको क्या करना है, letter के हेडिंग के हिसाब से यहाँ पे क्या था कि बेहतर प्रदर्शन के लिए प्रेरित भी करना है, ठीक है। और क्योंकि उसने खराब प्रदर्शन किया है उसके लिए थोड़ी सी उसकी खिंचाई भी करनी है, उसकी डांट भी लगानी है उसको, ताकि वो संभल जाए। तो इस तरह से करना है। अब आगे इसके बाद आप देखिए यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, मैं उम्मीद करता हूँ कि अगले वर्ष आप कठोर परिश्रम से अपनी कक्षा में प्रथम स्थान प्राप्त करेंगे। चाचा जी और चाची जी को मेरा प्रणाम दीजिएगा। आपका हितैषी मित्र विक्रांत साहनी। जैसा कि letter में आपको इन्फॉर्मेशन दिया था, विक्रांत साहनी का नाम आपको दिया था, तो वही यूज करना है। और यहाँ पे हितैषी का मतलब क्या होता है, जो हित चाहता है, हित यानी कि जो आपका भलाई चाहता है उसी को हितैषी कहते हैं। तो ये सब शब्द जो है आपको रखने पड़ेंगे letter में। अगर ये सब शब्द प्रयोग करते हैं तो इम्प्रेशन अच्छा जमेगा और फिर मार्क्स आपको बेहतर मिलेंगे। ठीक है दोस्तों, तो मिलेंगे अगले वीडियो में जो इसी तरह का हेल्पफुल वीडियो होगा। तब तक के लिए धन्यवाद और चैनल के संग बने रहें।